इस कोर्स के अंदर आपको जो सीखना है वो ये सीखना है कि कैसे अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज को कन्वर्ट करें इनटू मॉडर्न नॉलेज। ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़ें थ्योरेटिकल हैं क्योंकि थ्योरेटिकल बेसिस आपको पता होना ज़रूरी है, लेकिन जो मैं डिस्कस कर रही हूँ वो प्रैक्टिकल नॉलेज है। सो कोर्स के अंदर हम चीज़ें कंबाइन कर रहे हैं। अब आपके अंदर जो सवालात उभरेंगे उनको रोकना नहीं है, उनको आपने पूछ लेना है, क्योंकि बेसिक से बेसिक सवाल भी बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे अगर आप ये पूछना चाहें अगर कि Strategic HR ही क्यों, तो ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है, ये कोई ऐसा सवाल नहीं है जिसको आपने पूछने से झिझकना है। सो, सबसे पहले प्लेज ये है कि कोई सवाल बेवकूफ़ाना सवाल नहीं होता। सो, जो भी सवाल है वो आपने करना है। मेरा काम है आप लोग जितना मुझे डीप ले जाना चाहेंगे मैं उतने इन डेप्थ जाऊंगी। जहाँ पर बस हो जाए रोक दें कि नहीं यहाँ से आगे थोड़े अरसे के बाद, अभी नहीं, ठीक है। So starting off, strategic HR है क्या? अच्छा, Human Resource Management तो सब जान लें। Human Resource Management is management of human resource and human resource is all people and the organization, ठीक है। अब ह्यूमन रिसोर्स का बहुत ज़्यादा मतलब ये भी लिया जाता है कि जो हमारे पास जो लोग मौजूद हैं उसको ऑफिस के अंदर, जो हमारे सारे एम्प्लॉयीज़ हैं, ये एक रिसोर्स हैं। और ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट क्या करता है, इन सबको बेस्ट यूटिलाइजेशन के लिए right person at the right job. Normally हमारी ह्यूमन रिसोर्स की डेफिनेशंस में यही आता है। So when you say strategic HR, why this word strategic is added? What is the definition of this? What is this?
ये एक ऐसी थॉट है जिसको हम प्लान करते हैं अचीविंग the goals,
ये रोटेट करते हैं।
ठीक है,
अचीविंग द गोल्स.
ठीक है,
और जब हम उसको बाय प्लान अपनी थॉट को करते हैं बाय प्लानिंग, it's कॉल्ड the strategy.
ठीक है, सही है। So it is basically a planning on how, sorry मेरी हैंडराइटिंग बड़ी बुरी है, how to achieve goals, ये आप कह रही हैं। गुड, बहुत अच्छी डेफिनेशन आपने दिया है। यार मेरी स्ट्रेटजी ये है कि ये करना चाहिए, अक्सर इस्तेमाल होता है ये। हाँ, मतलब क्या है?
इसी स्ट्रेटेजी की वजह से टुडे I am here.
आम नॉर्मल ज़बान में हम स्ट्रैटेजी का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। गेम प्लान, ये जो क्रिकेट इसने ये वाला जो मैच था ना, इसमें इसकी स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी थी।
स्ट्रेटजी को रोड मैप
अक्सर ये सुना होता है ना, ये फुटबॉल मैच था, इसमें स्ट्रैटेजी बड़ी अच्छी थी।
मैम स्ट्रेटजी को रोड मैप भी बोल सकते
रोड मैप भी बोल सकते हैं, बिल्कुल रोड मैप बोल सकते हैं। आधा गेम गुजर चुका है, थोड़े से बॉल्स रह गए हैं, अब स्ट्रैटेजी में क्या चेंज आना चाहिए है, देखते हैं क्या चाहिए।
किसी भी मैम किसी भी
ये क्या लफ्ज़ सुन रहे होते हैं, ये टूल्स कह सकते हैं, तरीक़ाकार कह सकते हैं। ये मेरा पॉइंट ए है और ये मैं बहुत सिंप्लीफाई इसलिए कर रही हूँ ताकि हम ज़रा आम फहम अल्फाज के अंदर बात करें, और अगर मेरी उर्दू मुश्किल लगे तो ये भी बता दीजिएगा। <laughs> सो ये ए से बी पॉइंट में मैंने पहुँचना है, ठीक। मैं एक कंपनी हूँ, मैं एक ए से बी पॉइंट पे पहुँचना चाहती हूँ।
Procedure procedure to achieve goal.
इस ए से बी पॉइंट पे पहुँचने के लिए मेरे पास क्या है, चैलेंजेस आएंगे, ठीक। मैंने इन चैलेंजेस को कैसे उबूर करना है वो स्ट्रैटेजी। यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए मेरा क्या रोड मैप होगा so that these challenges should not affect me, ठीक है। सो स्ट्रैटेजी जो है वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने का रोड मैप सिर्फ नहीं है, बल्कि स्ट्रैटेजी इसका नाम है कि जो यहाँ बीच में चैलेंजेस आएंगे उनको मैंने कैसे ओवरकम करना है। जैसे हम अक्सर गेम्स में सुनते हैं कुछ बॉलें ही रह गई हैं, बड़ा मुश्किल मरहला है, अब स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी। क्यों स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी? क्योंकि अब चैलेंजेस चेंज हो गए हैं, तो उन चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए, उस सर्कमस्टांसेस को एड्रेस करने के लिए मैं कोई गेम प्लान, कोई एक्शन, कोई ऐसी तदाबीर सोचूं कि मैं अपना मकसद फिर भी हासिल कर लूँ।
According to the circumstance.
हर कॉर्पोरेट, हर ऑर्गेनाइजेशन किसी ना किसी फॉर्म में स्ट्रैटेजी बनाती है, ठीक है। आ, ये स्ट्रैटेजी जो है बहुत सारे मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन में मुख्तलिफ तरह की हो सकती है, जैसे स्टेटेड हो सकती है, बड़ी ज़बरदस्त किस्म का स्ट्रैटेजी डॉक्यूमेंट बना हुआ हो और लोगों को सबको पता हो। जो मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशंस, लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनकी कोशिश ये होती है कि हर पर्सन को ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उनकी एक बेसिक स्ट्रैटेजी पता हो कि मैं करना क्या चाहता हूँ। और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी होती हैं कि जहाँ पे डॉक्यूमेंटेड स्ट्रैटेजी नहीं होती है, लेकिन एक some sort of road map लोगों को सीना बसीना पता चल रहा होता है। स्ट्रैटेजी जो है ना वो एक लिविंग ब्रीदिंग डॉक्यूमेंट है। जो ये समझते हैं बस हमने एक दफ़ा स्ट्रैटेजी बना ली अब हम ऐसे ही चलते रहेंगे, ऐसा नहीं होता। जैसे एक वॉर है, वॉर की एक स्ट्रैटेजी बनती है, वॉर प्लान बनता है, ठीक है ना। हमने देखा है बहुत सारे ड्रामों फिल्मों में एक बंदा खड़ा हो जाता है ऐसे रख कर के छड़ियाँ बता रहा होता है जैसे प्लान यही बन रहा है, प्लान ऐसे नहीं बनता खैर, लेकिन फिल्मों में ऐसे दिखाया जाता है। तो जब वो बन जाता है तो क्या वो प्लान हमेशा वॉर बिल्कुल इसी तरह से हो रही होती? नहीं होती ना, सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं। They go back to the drawing board, go back and make the strategy again and then come back. Sometimes पिछले प्लान को देख के कि पहले क्या हम कर रहे थे, उसमें क्या गैप था जिसकी वजह से क्या चैलेंज क्रिएट हुआ, इस वजह से हम स्ट्रैटेजी बनाएंगे। कभी आप कहेंगे नहीं भाई पिछला वाला डिस्कार्ड करो, अब के चैलेंज बिल्कुल मुख्तलिफ है। फॉर एग्जांपल कोरोना आया, कोविड में सबने कहा हमने तो ऐसा कभी देखा ही नहीं था, पूरी दुनिया ने इस तरह के कोई पेंडेमिक पहले नहीं देखा था। सौ साल पहले के जो लोग थे अब सौ साल बाद नहीं हैं, तो उनके लिए ये एक बिल्कुल नया सर्कमस्टांसेस था। तो जब नए सर्कमस्टांसेस हैं तो उनको एड्रेस करने के लिए क्या प्रीवियस स्ट्रैटेजी काम आ सकती है? नहीं आ सकती। उसके लिए दोबारा नए तरीके से आपको सोचना पड़ेगा। तो बहुत सारा ओवरनाइट ऐसे चेंजेस आए जो कि कभी किसी ने सोचे भी नहीं थे। फॉर एग्जांपल एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन के अंदर चेंज है, टाउन हॉल होती है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में टाउन हॉल होती है। और अक्सर मैं कहा करती थी मेरी एक ऑर्गेनाइजेशन को कि टाउन हॉल आप करते हैं तो हम, it's a very big cost कि हम पूरे पाकिस्तान के अंदर जा जा करके टाउन हॉल्स किया करते थे। टाउन हॉल ये होती है कि you collect all the people and tell them your strategy, your target, listen to their issues, the senior most management go to those institu-, uh, to their मुख्तलिफ जो ऑफिसेज होते हैं वहाँ पे सबको जमा करके। It was a very large organization, वहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी रीजन था, बहुत हम हर रीजन में जाया करते थे और पाँच सौ छः सौ बंदा इकट्ठा होता था। तो कहते थे कि why don't you collect everyone online and do the town hall. तो सब ये कहा करते थे कि बिल्कुल ये तरीक़ा है करने का, कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी है, लेकिन मजबूरी ये है कि फ़िज़िकल कनेक्शन की जो बात है वो ऑनलाइन कनेक्शन की नहीं है। बट दुनिया ने क्या देखा कि अब तो ऑनलाइन मजबूरी है, ठीक, पेंडेमिक में तो कोई फ़िज़िकल इंटरेक्शन ना ही करो तो बेहतर है, ऐसा हो गया। सो वो चीज़ जो पहले बहुत मुख्तलिफ लगती थी, हमें लगता था कि नहीं ये सही तरीक़ा नहीं है, जब सर्कमस्टांसेस चेंज हुए तो that become the only way to do. So strategy समझ आ गई। स्ट्रैटेजी से जब आपका एचआर लिंक हो जाता है, एचआर हर वो काम करने लगे, एचआर फंक्शंस ऐसे डिज़ाइन हो जाएं कि आपकी स्ट्रैटेजी एक्चुअली एग्जीक्यूट हो सके।
That is called as strategic HR. Strategy बहुत मतलब इन सिंपल वर्ड्स मालिक बनाता है। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन में CEO with the help of the marketing and sales and production and so and so forth, पूरी उनकी जो ट्रस्टेड लीडरशिप टीम होती है वो मिल के बनाती है, और मिल के बनाना चाहिए उसूलन, क्योंकि ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ किसको पता है? जो ये काम ले रहा है और या ले रहे हैं, और जो सीईओ या ऑर्गेनाइजेशनल ओनर है या जो सीनियर टॉप मोस्ट लीडरशिप है, they are thinking from the mindset of how much to invest, where to divest. ठीक है, सो अगर ये वन वे बनेगी तो मज़े की स्ट्रैटेजी नहीं होगी। एक्चुअल स्ट्रैटेजी सेंस तब बनेगा जबकि एक कोलैबोरेटिव स्ट्रैटेजी बने, मशवरों के साथ बने। जैसे वॉर अगर लड़नी है तो जो टॉप मोस्ट जनरल बैठा हुआ है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, अगर वो एक बना ले स्ट्रैटेजी, और जो ऑन ग्राउंड आपका बंदा गया हुआ है उससे फीडबैक ही ना ले कि हो क्या रहा है, तो फिर तो वो बेकार हो गई ना स्ट्रैटेजी। वो अपने सोच से बनाएगा लेकिन उसको ऑन ग्राउंड रियलिटी के साथ इन टच नहीं होगा। अच्छा, अब जब ये एचआर स्ट्रैटेजी के साथ लिंक करते हैं तो सबसे पहला सवाल, और ये, अब ये एग्जांपल मेरे लिए देना आसान है क्योंकि हम सब ने देख लिया। स्ट्रैटेजी क्या थी, पेंडेमिक है तो हमने तमाम अपने क्लोज करने हैं ऑपरेशंस, ऑनलाइन शिफ्ट करना है, तो एचआर ने क्या करना है? आप लोग सब लोग उस ज़माने में एचआर में थे, क्या क्या चेंजेस हुए आपके डिपार्टमेंट में? वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी जल्दी जल्दी बनाओ, बनी, ठीक है। सब इंटरनेट की फैसिलिटी किस किस के पास होनी चाहिए, जो एसेंशियल हैं उनको कंपनी प्रोवाइड कर देगी एसेंशियल्स, पॉलिसी बन गई। लैपटॉप्स असाइन हुए, जिनको लैपटॉप्स असाइन नहीं हुए उनको डेस्कटॉप्स असाइन हुए, वर्क फ्रॉम होम की फैसिलिटीज़ दी। क्या किसी ने सोचा था कि ये सब कुछ होगा?
हमारे साथ एक इशू आया था कि एक तकरीबन वन मिलियन की प्रोडक्शन थी और वो फॉल डाउन होकर तकरीबन सेवन मिलियन पे चले गई थी।
हाँ। बिल्कुल।
तो अब सीईओ बैठे थे, हम बैठे थे, थिंक सारे थिंक थिंक एंड्स बैठे थे। तो उन्होंने ये कहा कि जी मिसाल के तौर पे अगर हमारे वन वन थाउजेंड है एम्प्लॉयज़ तो थर्टीज़ को मतलब उसके हिसाब से हम थर्टी परसेंट कम कर दें। तो उसमें यही कहा था कि मोर ऑफनली हमारा बेहतर हो सकता है कि हम हो सकता है बेहतर कर लें, जो हमारे जो स्किल्ड लेबर है फिर उनको वापस लाना मुश्किल हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो उसमें फिर यही स्ट्रेटजी हमने यूज़ की थी कि हमने जो हमारे जो अनस्किल्ड थे उनको फिर हमने ले ऑफ किया था, लेकिन बाकी जो थे वो रिटेन थे। फिर सेकेंडली कई कंपनीज में इस तरह होता है कि वो रिवाइज सैलरी कर देते हैं फॉर टाइम बीइंग
बिल्कुल, हाँ, सो सबको रिटेन कर लेते हैं लेकिन कॉस्ट कम कर लेते हैं और लोगों को कम्युनिकेट कर देते हैं कि भाई इसलिए कॉस्ट कम कर।
रिटेन करने के लिए। अच्छा, इस मैडम ये ये जो ये जो स्ट्रेटजी है, ये जो जो रिटेन करने वाली यानी रिवाइज सैलरी सिस्टम, ये बहुत सारी कंपनीज ने कंपनीज ने किया भी है, पाकिस्तान में भी हुआ है, लेकिन इससे पहले जर्मनी में हुआ था ये। What I have heard about it कि जर्मनी में इससे पहले हो चुका है।
बिल्कुल सही,
और इस सर इसी से मेरा एक रिलेटेड क्वेश्चन है कि ये थोड़ा बहुत रिलेटेड टू, क्योंकि मैंने एम एस किया उसमें चेंज चेंज मैनेजमेंट मैंने पढ़ा था। बहुत सारी कंपनी ऐसी होती हैं कि या मोस्ट कंपनी ऐसी होती हैं कि वो कल्चर एम्बेडेड होती हैं कि हम ये काम कर रहे हैं तो हम यही करते रहेंगे। उसमें स्ट्रेटजी बनाना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, स्पेशली जहाँ पे एज डिफरेंस होता है, बहुत यंग और बहुत ओल्ड होते हैं, तो वहाँ पे उनको समझाना जो उनके फुट उनके उनके फुट में जाके कि जी इसको इस तरह आप किया जाए, और यंग जो है वो थोड़े से मतलब एग्रेसिव अप्रोच होती है, तो उसको फिर किस तरह कर्टेल किया जाए, या फिर दो स्ट्रेटजी स्ट्रेटजीज बनाई जाए, प्लान ए प्लान बी, अगर ये कामयाब ना हुआ तो प्लान बी, जिस तरह आर्मी में होता है अल्फ़ा ब्रावो चार्ली।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ, वो तो बनती ही है, लेकिन उस वक्त एचआर का रोल ये हो जाता है कि एचआर चेंज मैनेजमेंट को इनेबल करता है। सो, वही वाली बात है, आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया कि जब स्ट्रैटेजी ये बनी और ओल्ड पॉपुलेशन उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही तो एचआर का रोल चेंज हो गया ना। इसी को Strategic HR मैनेजमेंट कहते हैं कि एचआर अपने आप को इवॉल्व करे और लिंक करे किससे, कंपनी की जो स्ट्रैटेजी चल रही है। अब कंपनी की बहुत तरह की स्ट्रैटेजी, एक कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी होती है जो कि एक लार्जर कॉर्पोरेट अपने माइंडसेट से बनाती है, एक बिजनेस स्ट्रैटेजी होती है जिसको आप कहते हैं हमने लीडरशिप पे जाना है, हमने प्रोडक्ट को इनोवेट करना है, सो एंड सो फोर्थ। और एक फंक्शनल स्ट्रैटेजी होती है, सेल्स की अपनी स्ट्रैटेजी, एचआर की अपनी स्ट्रैटेजी। तो जो कॉर्पोरेट लेवल की स्ट्रैटेजी है, जब एचआर अपनी स्ट्रैटेजी को, पीपल स्ट्रैटेजी को कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी के साथ अलाइन कर देता है तो वो Strategic HR मैनेजमेंट हो जाता है। एचआर, ये Strategic HR आया कहाँ से है? ये एक एवोल्यूशन है, ठीक है। हमने पहले सुना होगा पीपल मैनेजमेंट होती थी, पर्सनल मैनेजमेंट होती थी, एक एडमिनिस्ट्रेशन का पर्सन होता था जो कि एचआर को हैंडल कर लेता था। उस ज़माने में जो एचआर का काम होता था वो क्या होता था, बिल्कुल लेवल वन का काम है, उसने क्या करना है, कंप्लायंस, अटेंडेंस लगानी है, अटेंडेंस आठ बजे से लेट जो आएगा उसकी ज़ीरो लगा दो, ऐसे होता था, तनख्वाह काट लो, राइट, एम्प्लॉय फाइल मेंटेन कर लो। पॉलिसी भी सारी की सारी कंप्लायंस ड्रिवन बनती थी। कंप्लायंस किस चीज़ की, जो कंपनी रूल्स हैं उसके ऊपर बेस करके एक पॉलिसी बनेगी और सबको एचआर जो है वो फोर्स करेगा इनटू डूइंग that. ये जो कंप्लायंस ड्रिवन एचआर है, ऐसा नहीं है कि ये बुरा है, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं था कि it's not a negative, it is required as well, it was required as well, because अगर कोई बिल्कुल अनस्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन है तो some sort of structure would be required. ऐसे ही है ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि बस फ्री हैंड हो। सो, जब ये शुरू में इवॉल्व होना शुरू हुई HR activities, so it was more compliance driven HR. और कंप्लायंस ड्रिवन से ताल्लुक जो था वो ज़्यादातर एचआर का रोल क्या था कि पेरोल मैनेजमेंट करना है, एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट करना है, अटेंडेंस मैनेजमेंट करना है, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन करना है, बेसिक्स ऑफ एचआर, ठीक है। हायरिंग का मतलब ये है कि भाई इंटरव्यू हो और जिसको सेठ साहब कहेंगे या जिसको आपका लाइन मैनेजर कहेगा बस उसी को रखा जाए, एक ख़ास पैटर्न बना हुआ है उसी के ऊपर फिट आते हुए लोग होंगे। अब उसके अंदर बहुत सारे चैलेंजेस भी थे, बहुत सारे कॉन्स भी थे। यानी अगर मैं ख़ास तरह का पर्सन हूँ तो मैं अपनी तरह के ही पर्सन रखूँ, मैं डाइवर्सिटी नहीं क्रिएट करूँ, मैं एम्प्लॉय मोटिवेशन की फ़िक्र ना करूँ, मैं इंगेजमेंट है तो है, नहीं है तो नहीं है। So you were not more concerned about the behaviors of people. What you were con- con- uh, more concerned about the compliance. ठीक है? Then it moved to fundamental HR services, जहाँ पर रिक्रूटमेंट और टर्नओवर और कंपनसेशन इसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता बात होना शुरू हुई और एचआर डिपार्टमेंट क्रिएट होना शुरू हुए। एचआर डिपार्टमेंट के अंदर एचआर के फंक्शंस डिफाइन हुए। एचआर फंक्शंस कैसे डिफाइन हुए कि अच्छा एचआर को क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या चीज़ें हैं जो एचआर के डोमेन से बाहर है। For example, change management was not thought to be an HR function. ठीक है, HR function was hiring and firing जैसे आपने बताया। फिर ऐसे आगे इम्प्रूव हुआ और now is strategic HR. But strategic HR के बाद एक और भी है, that is business integrated HR. Business integrated HR strategic HR की मज़ीद इवॉल्व फॉर्म है जिसमें HR organizations are HR driven organization. HR driven organization का मतलब क्या है? Innovative organization which actually drive their business through human resource development. ठीक है, Strategic HR डिपार्टमेंट में क्या होता है? अच्छा, ज़रा सा कंपैरिजन कर लेते हैं कि ट्रेडिशनल एचआर में क्या होता है और Strategic एचआर में क्या होता है। ट्रेडिशनल एचआर में जितने एचआर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में हैं वो एचआर के सारे प्रोग्राम हैं। अगर हायरिंग करनी है तो वो एचआर ने करनी है, सीवीज़ लाना, इंटरव्यू करना, एम्प्लॉय स्क्रीनिंग करना, सो एंड सो फोर्थ, सारा एचआर का काम है। अगर किसी को फारिग करना है एचआर बुलाएगा, फारिग करेगा। ठीक है, एचआर ने ही लोगों की पेरोल्स को मेंटेन करना है, उनके पेस को बात करनी है। अगर किसी को प्रॉब्लम है जाके एचआर से बात। So line manager is not doing the people management. ठीक है, जबकि Strategic एचआर में line managers are taking responsibility of human resource, not a human resource department, are taking care of their human resource. यानी उनकी जो टीम है उनका बेसिक एचआर ऑपरेशंस जो है उसमें लाइन मैनेजर एम्पावर्ड है। फॉर एग्जांपल, शायद आपने किसी ज़माने के एचआर में ये देखा हो कि लीव लेने के लिए एचआर को दरख्वास्त लिखी जा रही है। ठीक, अब क्या कहता है भाई लाइन मैनेजर अप्रूव करे और जाओ छुट्टी, एचआर क्या करे, राइट? छोटी सी एग्जांपल है। सो that leave का फंक्शन जो है वो इवॉल्व हो गया ना, because क्यों इवॉल्व हुआ? मैं एक लॉजिकल रीज़न है, मैं क्लाइंट मैनेजर हूँ, मेरे टीम मेंबर ने छुट्टी जाना है, तो who should be the first person to know? I और line manager, HR person? Line manager should know.
हाँ, तो अगर लाइन मैनेजर ने मना कर दिया और एचआर ने कहा जाओ जाओ छुट्टी जाओ, तो लाइन मैनेजर तो सर पर पटकता रह जाए। So logical reason of this evolution is that first contact is line manager, but that means that line manager should be equipped, they should have the tools so that they can use the HR functionality. तो फिर क्या डेवलप हुआ? HRIS डेवलप हुआ जिसमें लीव अप्रूवल की फंक्शनैलिटी थी। वो ज़बानी कलामी काम नहीं हुआ कि चलो ठीक है अब तुम, अब एचआर हाँ नहीं करेगा अब ये हाँ करेगा, बल्कि पूरा प्रोसेस इवॉल्व हुआ जिसमें leave management systems were integrated part of HR systems. ठीक है, just one example. Similarly talent development, training and development, पहले जी एचआर ट्रेनिंग करवाए सबकी, अब एचआर ढूंढता फिर क्या ट्रेनिंग कराए। अब क्या कहते हैं, लाइन मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आइडेंटिफाई करे कि मैं एक लाइन मैनेजर का टीम मेंबर होने के नाते मुझ में क्या कमियां हैं जो कि मुझ में डेवलप होना चाहिए। जब ये मैं आइडेंटिफाई करूँगी तो एचआर जो है वो मुझे टूल्स प्रोवाइड करेगा कि ये कैसे डेवलपमेंट हो, चाहे ई लर्निंग के थ्रू हो, चाहे सेशंस हो, सो एंड सो फोर्थ। ठीक, सो जो एचआर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रोग्राम्स की, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी एचआर की क्या है? Development of the tools and platforms and policies and the process, but execution responsibility goes to line manager because they are the first contact point for the team members. Second, focus of activities traditional HR का है compliance, operations, file manage करो, अटेंडेंस मैनेजमेंट लगाओ, ये करो वो करो। जबकि जो Strategic HR का फोकस है वो है business partnership, means understanding what the business requirement is and designing the processes, designing and developing the team member and creating the programs which benefit the business. ठीक है, ये ना हो कि एचआर को पता ही नहीं है बिजनेस के साइड पर जा रहा है। जब एचआर बिजनेस के बारे में जानता हो, फॉर एग्जांपल आप टेक्निकल रिक्रूटमेंट करती हैं, आप कहेंगे जी मेरा Strategic HR से कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा काम है हायरिंग करना, तो मैं सारा दिन इंटरव्यू करती रहूँ, करती रहूँ, करती रहूँ, <laughs> नॉट पॉसिबल। आपको सीवीज किसके चाहिए? जो बिजनेस को चाहिए। बिजनेस को जैसा रिसोर्स चाहिए आपको वैसे सीवीज लाने। आपने सीवीज उस तरह के लाने खुद ढूंढ के नहीं है, आपने ऐसा प्रोसेस बनाना है कि ऑटोमेटिकली आपकी एम्प्लॉयर ब्रांडिंग उस तरह से हो कि लोग आपको अप्लाई करें। ठीक है, आपने अपना ब्रांड क्रिएट करना है so that people know that this is the company where I should be applying, right? So you think in a different way, you think for the business, not for HR. ठीक, रोल ऑफ एचआर जो है वो ट्रांजैक्शंस नहीं है, पोस्ट मास्टर का काम नहीं है।
जो कि अक्सर जगहों पर होता है। निकाल मैंने दिया है, लेटर इशू कर दो, ठीक। बल्कि एचआर का क्या है, ट्रांसफॉर्म करे ऑर्गेनाइजेशन को, देखे बिजनेस की नीड क्या है, कल्चर डेवलप करे। जैसे अभी पेंडेमिक के दौर में, जैसे आपने चेंज मैनेजमेंट की बात की तो it's a transformation. So HR role become very transformational in this case. Initiative for change जो है वो रिएक्शनरी है ट्रेडिशनल एचआर का। चेंज हो जाता है, फिर एचआर को पता चलता है अब हमने ये चेंज कर दिया, अब आप ऐसे काम करना शुरू कर दें। जो Strategic HR है, that is a systematic change for behavior improvement. People actually link with the business improvement and that change is required by employees. जब मैंने चेंज कर दिया, फॉर एग्जांपल ERP implement हुआ, ठीक है, तो कहा कि जी आज से स्टॉक टेकिंग जो है वो बार कोड आप बार करेंगे, उसमें स्कैन करेंगे और उसका जो कोड है वो डायरेक्टली सिस्टम में जाएगा, वहाँ से टिक हो जाएगा, आपको सप्लाई चेन का लेवल पता चल जाएगा और ऑर्डर वहीं से हो जाएगा। ये एक आपने सिस्टम सिंपल बनाया। तो उसमें एम्प्लॉय का बिहेवियरल चेंज क्या चाहिए कि वो बारकोड स्कैनिंग करे, को बारकोड स्कैनिंग करना आती हो और वो रजिस्टर्स पे लिखना छोड़ दे, ठीक। अटेंडेंस सिस्टम है, बायोमेट्रिक होगा, तो वहाँ पर मुझे कोई बंदा नहीं बिठाना है जो ला करके लोगों के नाम लिख रहा हो। If that is happening, the behavioral change is required for all, not for that person कि अच्छा इसको फारिग कर दो, बल्कि आप वहाँ पर क्या एक पर्सन बिठाएंगे जो कि उस अटेंडेंस सिस्टम को मेंटेन करने के लिए होगा और उससे आप रजिस्टर्स का काम ख़त्म करवाएंगे। वो ख़त्म कराने का जो प्रोसेस है वो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट हो सकता है, बिहेवियरल कोचिंग हो सकती है और बहुत सारे और तरीके हो सकते हैं। सो, आपका जो इनिशिएटिव फॉर चेंज है वो इसलिए नहीं है कि बस मैंने ये सिस्टम लगा दिया तो करो, बल्कि इसलिए कि बिज़नेस की रिक्वायरमेंट क्या थी कि ऑर्डर रिप्लेनिशमेंट फ़ौरन हो और उसके लिए ज़रूरी था कि पर्सन को बारकोड स्कैन करके ऑर्डर रिप्लेनिशमेंट सिस्टम जो है वो लिंक्ड हो। तो आपने बंदे को भी ट्रेन किया, आपने प्रोसेस भी इनिशिएट करवाया and you change the entire process and HR is is part of that change. HR को उस चेंज का हिस्सा होना है, ये नहीं कि आखिर में बता दिया कि भाई ठीक है ये चार बंदे फारिग कर दो, अब हमारे पास ईआरपी होगा, एचआर बैठा हुआ है, मुझे तो पता ही नहीं था ईआरपी डेवलप हो रहा है। टाइम होराइजन का क्या मतलब है कि जो एचआर के इश्यूज़ हैं वो कितनी देर में रिजॉल्व हों या उनका फोकस क्या हो। शॉर्ट टर्म फोकस का क्या मतलब है, बंदा रखो, हायरिंग करो, फायरिंग करो, हायरिंग करो, शॉर्ट टाइम, थोड़े दिन के लिए अभी जो करना है वो करो। लेकिन जो इसका टाइम होराइजन है एचआर का वो शॉर्ट टर्म भी हो सकता है, मीडियम टर्म भी हो सकता है और लॉन्ग टर्म भी हो सकता है, बिल्कुल ऐसे जैसे कि स्ट्रैटेजी है। एक शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजी हो सकती है, मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी हो सकती है और लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी भी हो सकती है। सो Strategic HR भी उसी तरीके से ग्रो कर सकता है।
कंट्रोल्स ट्रेडिशनल एचआर के क्या हैं? पॉलिसी हो, ब्यूरोक्रेसीज हो, प्रोसेसेस हो, एसओपीज हो और एक अदद डंडा मास्टर हो। <laughs> यानी traditional HR is more orthodox in nature. मैं डंडा मास्टर तो वैसे मजाक में कह रही हूँ, लेकिन उसका जो एचआर का प्रोसेस है it's more authoritative in that sense. Strategic HR में you want to improve the culture ताकि लोग वो काम करें जो एक्चुअल होना चाहिए। ठीक है, आप लोगों के अंदर से इंगेजमेंट क्रिएट करें। फॉर एग्जांपल, उन्होंने कहा जी अच्छे टाइम पर आना अच्छी बात होती है, तो टाइम पर लोगों को आना चाहिए। क्यों आना चाहिए टाइम पर? अगर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको ऑर्गेनाइज डिसिप्लिन्ड काम की ज़रूरत है, जैसे कि स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, ठीक, और एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्रिएटिव वर्क करती है, आपकी कंपनी है पीआर की, बंदे का काम आना चाहिए, रात को बैठकर भी कर रहा होना चाहिए।
गवर्नमेंट के जितने
रात को अगर बारह बजे जाएगा तो क्या वो सुबह नौ बजे अटेंडेंस लगाएगा आकर? तो आपको क्या करना चाहिए ये कि नौ बजे आकर तुमने अटेंडेंस लगानी है? नहीं। तो आप क्या करेंगे, उसके लिए एक फ्लेक्सिबिलिटी क्रिएट करेंगे। अब आप रात को बारह दो बजे बैठने वाले के लिए को दो बजे बैठकर सर पे उसके काम चेक करने वाला तो नहीं लगाएंगे ना, बल्कि आपका कल्चर क्या होगा, आप कल्चर डेवलप करेंगे, उसके लिए माहौल ऐसा रखेंगे कि वो रात दो बजे आके इंडिपेंडेंटली काम करे और जाए, right. So the part of process is कि आप कल्चर ऐसा बनाएं जहाँ पर लोगों के बिहेवियर आपकी स्ट्रैटेजी को, आपके प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, ठीक, तब आपका Strategic HR बनता है। अगर आपने हर काम डंडे के ज़ोर पे लगाना है और उसका मतलब ये होना चाहिए कि कोई एक पर्सन उस कंट्रोल कर रहा हो, कोई वहाँ पर ऑब्जर्वर हो, फोर आई प्रिंसिपल लगा हुआ हो, सो एंड सो फोर्थ, तो फिर वो Strategic HR नहीं है, वो आप ट्रेडिशनल मेथड कर रहे हैं। जॉब डिज़ाइन, इसमें स्पेशलाइजेशन है, उसमें क्रॉस फंक्शनल है। आपकी कंपनी जैसे है उसमें एक बंदा बहुत सारे काम करता है, क्यों क्यों करता है?
ऐसे ही क्योंकि उसको जब मल्टीपल टास्क एक तो वो कर रहा होता है पहले से ही, दूसरी बात ये होती है कि एक ही बंदे से बहुत सारे फ़ायदे लिए जा सकते हैं।
Yes, and that's your business strategy to keep the cost minimum. Why should I increase the cost? एक बंदे से एक काम लो, फिर दूसरे बंदा दूसरा, जबकि इसी बंदे से जो सोशल मीडिया मैनेजमेंट वाला पर्सन है उसी से ही मैं डिजिटल मीडिया मार्केटिंग भी करवा सकता हूँ या करवा सकती हूँ। Yes, I can hire other person if the volume of work increases.
और वही बंदा कंटेंट राइटिंग भी कर सकता है।
वही बंदा कंटेंट राइटिंग भी कर सकता है, I pay that person more. But अगर आपके कंटेंट, सो आप क्या करते हैं, आप कुछ अकाउंट एक को दे देंगे, कुछ अकाउंट्स दूसरे को दे देंगे, you do the accounts management instead of the job description. उसकी जॉब बड़ी वाइड हो जाती है। जबकि अगर आप ट्रेडिशनल रोल्स में देखें तो ये टाइम कीपर है, ये सिर्फ टाइम करेगा, वहाँ पे आप सारा दिन वो बैठा रहेगा, या ज़्यादा से ज़्यादा उसको लेटर्स पकड़ा दी जाएंगे कि तुमने लेटर्स डिस्ट्रीब्यूट करने हैं या ठप्पे लगाने हैं बैठ करके। तो बड़ा ट्रेडिशनल Strategic रोल जो होते हैं वो आपके एक्सपैंडेड होते हैं, और जो ट्रेडिशनल रोल होते हैं वो बड़े रिजिड एक ही रोल में बने हुए हैं। There is no more skill cross functioning in it, ठीक है। इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट जो ट्रेडिशनल एचआर की है वो स्टाफ कॉस्ट है, कैपिटल है, प्रोडक्ट्स हैं, H R I S implement कर दिया, स्टाफ कितना हो गया, हेड काउंट कितनी हो गई। जबकि जो Strategic HR है वो इन्वेस्ट करता है पीपल्स कॉम्पिटेंस के ऊपर, नंबर ऑफ पीपल नहीं बढ़ाता बल्कि एग्जिस्टिंग लोगों की कैपेबिलिटीज़ इंप्रूव करता। Accountability, traditional HR is a cost center and strategic HR is a profit center. Outcome क्या है? ऑपरेशनल एक्सलेंस ज़्यादा अच्छा ट्रेडिशनल एचआर जो कि बहुत स्ट्रिंजेंट एचआर होगा वो क्या करेगा, बहुत सारे मैटर्स में उसका प्रोसेस बहुत अच्छा होगा, एक्सेलेंट प्रोसेस ओरिएंटेशन, ऑपरेशंस बहुत अच्छे चल रहे होंगे, not even a single day miss. लेकिन जो आपका Strategic HR है वो ऑपरेशनल एक्सेलेंस के साथ साथ क्या देख रहा होगा, that business is getting success.
My company I am having traditional HR, I am realizing just now, तो बहुत डिफ़िकल्ट है, जबकि वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि आप Strategic लेवल पे काम करें, जबकि आपको वो टूल्स भी नहीं देते और the burden comes down on you.
जब तक ऑर्गेनाइजेशन वो टूल्स ही प्रोवाइड नहीं करेगी, कल्चर ही प्रोवाइड नहीं करेगी, तब तक पर्सन्स की सो ह्यूमन नेचर, बिल्कुल आपने सही बात की कि ह्यूमन नेचर ये है कि अगर मुझे ये कहा जाए कि मुझे यहाँ से यहाँ तक भागना है तो मैं यहाँ से यहाँ तक भाग के पहुँच जाऊँगी, ठीक है।
Yes, exactly.
लेकिन अगर मुझे एक एक्सपेंशन दे दी जाए कि तुम्हारे पास ये टाइम है, how fast can you go, so I try to beat myself first. अगर मैं यहाँ से यहाँ तक सौ किलोमीटर एक मिनट में पहुँचती हूँ तो I try to go for one fifty, then two hundred, then three hundred, because human potential is immense. So how does expenditure happen is what HR can do. क्या कर सकता है एचआर के लोगों की कैपेबिलिटी इतनी बढ़ा दे कि उनका दिल चाहे अंदर से काम करने का, वरना तो day in day out attendance लगाई, warm the seat, go out, ठीक है।
कि जो ट्रेडिशनल एचआर है वो नार्सिसिस्ट पे बिलीव करता है, I myself, I I me and myself, whereas जो जो Strategic HR है लेकिन उसमें ज़्यादा देखने में भी है, इसमें कॉस्ट इन्वॉल्व होती है और एमएनसी में ज़्यादा कामयाब है और वो बेसिकली एम्पथी पे ज़्यादा काम करता है। लाइक like, इसमें employee engagement is very important, sports activity है, अदर एक्टिविटीज़ है, जेलिंग अप है, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जाना, उनकी ग्रीवेंस लेना। बहुत दफ़ा हमने देखा है कि डिपार्टमेंट्स के अंदर जाने से बहुत सारा जो गुस्सा है एचआर का भी और दूसरे डिपार्टमेंट का भी ऑटोमेटिकली पैसिफाई हो जाता है, और जो काम ख़राब होने होते हैं वो होने से पहले ठीक होना शुरू हो जाते हैं। This is where the empathy level comes. और uh, मतलब कि अगर किसी को अगर कोई प्रॉब्लम भी हो एचआर से तो वो भी फिर नलीफाई हो जाती है, क्योंकि वो एक दोस्ती यारी में चला जाता है काम। फिर इसमें ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिससे एम्प्लॉय को ऑन टोज रखें। Like I myself I am very enthusiastic, like मैं जब से यहाँ पे आया हूँ माशाल्लाह, तो एक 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 इंकरेजमेंट फील होती है कि जाना है, पढ़ना है, कुछ सीखना है। इसी तरह अगर कंपनी ये कल्चर डेवलप कर दे कि जी हमने हर छः महीने बाद या चार महीने या तीन महीने बाद हमने किसी ना किसी बंदे को ट्रेन करवाना, जिसको हम टी एन ए भी कहते हैं, ट्रेनिंग नीड्स असेसमेंट, जिसको जहाँ प्रॉब्लम है, लेबर लॉ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, अकाउंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, सप्लाई चेन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो कम, कई कंपनी है और हमने उस कंपनी में काम भी किया है, वो पे पे करती हैं। इससे एम्प्लॉय की इंगेजमेंट बहुत बढ़ जाती है। इसी तरह बेनिफिट्स एंड कंपनसेशन है, इसी तरह जो एक फ्लेक्सिबल इन्वायरमेंट जो आपने बात की, जैसे that is very important. और एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर लीडर को अपने एम्प्लॉय को एम्पावर करना चाहिए, जिसको हम एम्पावरमेंट कहते हैं, डिसीजन मेकिंग में ट्रस्ट वर्ती, उससे जो एम्प्लॉय का कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे चला जाता है, जो कि मिसाल के तौर पे अगर उसको कुछ ही नहीं भी आता हो लेकिन ट्रस्ट की बिना पे और वो मतलब अच्छा एग्जीक्यूट कर सकता है। तो ये बिहेवियर कल्चर कल्चर जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्ले करता है और ये एम्प्लॉय को रिटेन करने में बहुत ज़्यादा मदद देता है।
बिल्कुल। देखिए, आपने एक बात की डिसीजन की, decision making is such an important thing. अगर एक ट्रेडिशनल एचआर, ट्रेडिशनल एचआर भी नहीं, ट्रेडिशनल कंपनी है जो ये बिलीव करती है कि decision come from the top. मैं आपको एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन देती हूँ। करीम से सफ़र किया, आप जा रहे हैं और आपको कोई प्रॉब्लम हो गया है और एक ऐसी कंपनी हो जो कि करीम टाइप ही कंपनी है और आपने उसके अंदर अपनी राइड बुक कराई है और राइडर आपको थ्रेट करता है। आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? हेल्पलाइन पे कॉल करें। फर्स्ट रिएक्शन हेल्पलाइन पे कॉल करें।
I think उसको कहें कि अभी स्टॉप कर दो हेल्पलाइन पे तो बाद में
हेल्पलाइन वाला आपको पहले, सबसे पहले आप राइडर को स्टॉप करेंगे, आप हेल्पलाइन में लाएंगे।
मैम प्यार से समझाएंगे।
किसको?
ड्राइवर को ना जी कि कंप्लेन है इस तरह से नहीं
अगर प्यार से समझने वाले हजरत होते तो वो आपको थ्रेट ही क्यों करते हैं? <laughs> Never try it at home. So अब आपने हेल्पलाइन कॉल की और उसने उसको आपने बताया कि ये प्रॉब्लम है। अब ज़रा सोचें कि उस हेल्पलाइन वाले के पास ज़ीरो डिसीजन मेकिंग पावर हो, तो वो कहेगा आप एक ज़रा फॉर्म फिल कर दें, मैं आपको एक फॉर्म भेज रहा हूँ, आप वो फॉर्म फिल कर दें, आप वो फॉर्म मुझे ईमेल में अटैच करके भेज दें, मैं अपने लाइन मैनेजर से अप्रूव कराऊंगा, वो लाइन मैनेजर अपने लाइन मैनेजर को भेजेगा। करते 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 राइड हुए हुए पाँच दिन हो गए, बंदा फारिग हो गया इतनी देर। सो आपको डिसीजन मेकिंग कहाँ चाहिए? At the helpline level, so that he can cancel the ride and issue you another ride. That's HR. That's not business. देखें जहाँ इसकी अच्छाइयाँ हैं कि डिसिप्लिन आती है और सबसे बड़ी काम so traditional HR is not all bad. मतलब एक I don't want to give you a bleak picture of it. It's a first step of HR. But if you stay there and don't grow, तो फिर then it will remain operationally excellent, but people will become demotivated, disengaged, they will come. And I always say one thing, if you treat people like table and chair, they will behave like table and chair. If you treat people like human, they have immense potential. They will go beyond. They will always go beyond. And there are organizations जहाँ पर हमने ये देखा है कि पता नहीं उनके अंदर क्या ऐसा जादू होता है कि एम्प्लॉय जो है वो उनके लिए उन अपनी जॉब से ज़्यादा करना चाहता है। ठीक, Strategic HR का काम है जो इन्होंने बताया कि जो उसकी मैक्सिमम पोटेंशियल है वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए इस्तेमाल हो। हाँ, एक चीज़ आपने थोड़ी सी मैं उसको अंडरलाइन कर दूँ, it is not for MNCs only. आपकी छोटी ऑर्गेनाइजेशन भी Strategic HR कर सकती है, बड़ी से बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ट्रेडिशनल एचआर में फंसी रह सकती है। It depends how you think as an HR.
मैं ये पूछना चाह रही थी कि जो हम कैपेबिलिटी बढ़ाते हैं उससे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ जाती हैं, तो उसके साथ जो सिर्फ ये कि आप उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ा दो या कैपेबिलिटी बढ़ा दो, इसे वो मोटिवेट नहीं होता। इसमें एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन का क्या रोल होता है?
बहुत रोल होता है। जब देखें इंसान जो है ना सिर्फ इंट्रिंसिकली मोटिवेट नहीं हो सकता, सिर्फ एक्सट्रिंसिकली मोटिवेट नहीं हो सकता। For those who don't know, motivation is of two types. मैं इसको तीन टाइप्स और भी कहती हूँ, but two types of definitely. Extrinsic का मतलब ये है कि मुझे बाहर से कोई स्टिमुलस मिले जिसकी वजह से मैं मोटिवेट हूँ। फॉर एग्जांपल प्रमोशन मिल जाए, तारीफ़ मिल जाए, पैसे मिल जाएँ, so and so forth. So something tangible coming from outside. Intrinsic motivation है इसके मेरे अंदर से वो जज्बा है कि मैं कुछ कर दिखाऊँ। गुड ऑर्गेनाइजेशंस बैलेंस, ठीक है। और तीसरी है कि वो मोटिवेटेड से किधर चले जाएं, ड्रिवन। वो मोटिवेशन एक और चीज़ है और ड्रिवन उससे नेक्स्ट फॉर्म है। ड्रिवन क्या है कि मैंने, मुझे सिर्फ कुछ कर दिखाने का ही जज्बा नहीं है, बल्कि मुझे कुछ बनना है, मुझे आगे से आगे जाना है, ठीक है। So you are driven to achieve something, that is the next level of motivation. So extrinsic motivation, yes, Can achieve lot of things for lot of people, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो बेचारे मेरी तरह के बदकिस्मत हैं <laughs> जिनको एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन से ज़्यादा इंट्रिंसिक चाहिए होती है। सौ रुपये पकड़ा दो, बाद लोग वो काम कर लेंगे, बाद कहेंगे यार सौ रुपये तो दिए, मेरा दिल नहीं चाह रहा करने का। <laughs> ठीक है, उनका दिल भी जाना चाहिए करने का। ठीक है, नहीं पब्लिक सेक्टर तो है intrinsic motivation, the drive from within, और वो ड्राइव बहुत चीज़ों से आ सकती है। फॉर एग्जांपल अगर पता नहीं आज पिछले दिनों मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें कहा कि पता नहीं तुम्हें कितने पैसे देंगे तो तुम ये कर दोगे, उसने कहा कि इतने नहीं, मुझे तो करोड़ों रुपए भी दे दो तो मैं नहीं, I don't remember exactly the video because पता नहीं यार, बहुत सारी वीडियोस आती हैं, इतना याद नहीं रहता। सो, मैंने ये सोचा कि यार देखो इसको जब तक आप इंट्रिंसिकली मोटिवेट नहीं करेंगे ना तो ये द पर्सन इज़ नॉट, हर एक मुख्तलिफ होता है ना, हर बंदा मुख्तलिफ होता है। um, मेरे तीन बच्चे हैं, उसमें से दो बड़े हैं थोड़े से, तो जो एक बेटी है उसको मैं बस थोड़ा सा वो करूँ ना कि देखो इसका बड़ा तुम्हें बड़ा फ़ायदा होगा इसका, you will understand more and you will grow more, वो ऐसा मोटिवेट होती है, ऐसा ज़बरदस्त हो। वो आज सारा दिन बैठ करके उसने पता नहीं कौन सी इस्लामिक रिसर्च कर रही थी बैठी हुई, और मतलब कोई उसको पेपर वेपर नहीं हो रहा था, ते, तेरह साल की तो है, लेकिन वो पता नहीं कौन से क्या क्या थेरीज निकाल के और क्या पढ़े। और जो मेरी बड़ी दूसरी छोटी वाली बेटी है वो उसको कोई स्टिमुलस चाहिए होता है, चिप्स मिलेंगे मैं कर लूँगी, छुट्टी देंगी कर लूँगी, इसके बाद मैं ब्रेक ले लूँगी, हाँ मैं कर, ऐसे कर लेगी। और अगर मैं कहूँ नहीं तुमने सारा दिन पढ़ना है तो बस जी वहीं फुस, कोई ब्रेक नहीं मिलेगी, कोई चिप्स नहीं मिलेंगे, कोई टॉफ़ी नहीं मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगा, तो वो बैठ जाती है। So every child, every person is different. You as an H R have a job to identify ये बंदा इंक्रीमेंट से खुश होगा, ये बंदा तारीफ़ से खुश होगा, ये बंदा विजिबिलिटी दिखाने से खुश होगा, ये बंदा सेठ साहब से बस थपकी मिलने से खुश हो जाएगा। You have to identify that.
जैसे इन्होंने कहा प्यार से बात करने से भी हो जाते हैं।
कुछ लोग हो भी जाते होंगे <laughs> कुछ लोग हो भी जाते होंगे। अच्छा, इस इस एक्टिविटी के ऊपर हम आते हैं। अच्छा, अब मैं इस पर आना चाहती हूँ कि Strategic HR के फंक्शंस क्या क्या हैं। जैसे आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने कहा था कि हम जानना चाहते हैं कि Strategic HR में क्या क्या हो रहा होता है। सो, इधर आने से पहले मैं ज़रा आप लोगों को ये व्यू लेना चाहती हूँ कि आपका क्या ख्याल है एचआर में क्या क्या हो रहा होता है। जनाब शुरू हो जाए।
And training development,
रिक्रूटमेंट।
चलें, रिक्रूटमेंट करता है जिसको हम कह देते हैं कि जी हायरिंग भी होती है, ठीक है,
rewards, benefits,
Compensation
one by one, one by one,
benefits and compensation,
compensation.
compensation and benefit,
performance management.
जिसको आप कहते हैं कि जी सैलरी एंड पेरोल डिसबर्समेंट। मैं साथ साथ वो कॉमन वर्ड्स भी लिखती जा रही हूँ तो कि थोड़े से ज़रा कह लें कि हमने थोड़ा बना संवार के कहा हुआ है, लेकिन आम अल्फाज में क्या हो रहा होता है वो है।
Madam OD और
चलें, ओ डी एच आर नहीं करता, I come to that. हाँ, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट करता है, ठीक है, जिसको आप ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ही कहते हैं, ठीक है। और क्या करता? हाँ,
Policy making.
पॉलिसी रिटेनिंग खुद ही हो जाते हैं लोग यार, पैसे दोगे रिक्रूट करोगे वरना चले जाएंगे।
Performance management.
अ, अभी एक किसी ने और कुछ कहा था, पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग करता है, मैं इसके साथ ही लिख रही हूँ। और क्या करता है?
People and culture development.
परफॉर्मेंस की बात हुई थी, पीपल की डेवलपमेंट हम यहाँ कवर कर चुके हैं, तो हम कहते हैं कि जी कल्चर डेवलपमेंट करता है।
स्टाफिंग ही एचआर
स्टाफिंग इससे पहले मैं लिखूंगी क्योंकि ये प्लानिंग का हिस्सा है, ठीक है। परफॉर्मेंस मैनेजमेंट के अंदर ही चले हम अप्रेजल को भी कवर कर लेते हैं, ठीक है।
Finance
फाइनेंस का काम खुद ही करता है, फाइनेंस कहता है एचआर भागो यहाँ से, मैं अपना काम खुद कर लूँगा। और
HR operations budgeting.
हाँ, और लोगों की अटेंडेंस मैनेजमेंट करता है, अटेंडेंस एंड ऑपरेशंस, जैसे लीव मैनेजमेंट हो गई, ठीक है, एम्प्लॉय फाइल्स हो गई,
Job description.
आ, सही,
KPIs.
ये भी
वो हम परफॉर्मेंस में आ जाएगा। जेडीज बनाता है, और ऑल्दो वो स्टाफिंग में है लेकिन फिर भी ग्रीवेंस हैंडल करता है, वेरी गुड, ग्रीवेंस हैंडलिंग करता है, ईआर करता है, E R and I R करता है, मतलब एम्प्लॉय रिलेशंस और इंडस्ट्रियल रिलेशंस, EOBI submit करा दिया, सोशल बिल, हाँ,
ऑर्गेनोग्राम ऑर्गेनोग्राम ऑर्गेनोग्राम
ऑर्गेनोग्राम्स मैं इधर ही डाल देती हूँ।
और हर चीज़ की अप्रूवल भी लेता है
पोस्ट मास्टर का काम करता है भाई, अप्रूवल्स प्रोसेस करवाता है, और क्या क्या,
एम्प्लॉय एंगेजमेंट।
चलो थोड़ी बहुत ये वो कल्चर में डेवलपमेंट में आ जाएगा, ठीक है।
ये सक्सेशन प्लान भी होता है।
एचआर नहीं करता, वो खुद ही लोग कर लेते हैं, खुद ही कर लेते हैं।
मैनेजमेंट प्लान को भी देखता है पूरे मैनेजमेंट स्टाफ को।
इन, इन इफेक्ट क्या होता है, इन इफेक्ट क्या होता है, एचआर कहते हैं कि ये मेरा सक्सेसर है, यही होता है। तो एचआर ने तो सक्सेशन मैनेजमेंट नहीं की है ना। ये जब बंदा चला जाता है तो दूसरे बंदा जो है वो सेठ साहब बता देते हैं इसकी जगह इसको कर दो। एचआर ने तो उसमें कुछ नहीं किया, पोस्ट मास्टर का काम किया उसने सिर्फ। Yes, that's not succession management. So अब इतने सारे काम करते हैं, वो बहुत काम करते हैं यार एचआर के लोग, उफ। फिर भी सारे क्या कहते हैं, एचआर क्या करता है यार, यही कहते हैं सर।
और आज मैडम आज
आज ओहो हैप्पी एचआर डे। <laughs> सो आज तो एचआर डे भी है, फिर भी एचआर को सारे कहते हैं यार देखो ये हाल है, एचआर के पास इतने काम हैं कि हम ये भूल गए हैं कि आज एचआर डे है। ओहो, सो जब ये सारे काम एचआर कर रहा है तो क्या Strategic HR में भी ये काम हो रहे होते हैं या नहीं? सबसे पहला सवाल ये, ठीक है, बिल्कुल हो रहे होते हैं, because these are the core functions of HR. Strategic HR does not mean कि कोर फंक्शन नहीं होगा, बट कोर फंक्शन कैसे होगा इज डिफाइंड बाय स्ट्रैटेजी। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं आप Strategic वर्कफोर्स प्लानिंग। ये कहाँ हो रहा होता है? एचआर स्टाफिंग करता है। वो Strategic वर्कफोर्स प्लानिंग कब होगी? Strategic वर्कफोर्स प्लान में कैसे कन्वर्ट होगा? जो इन्होंने एग्जांपल दी थी कि अब हमारे पास इतनी प्रोडक्शन नहीं हो रही है तो नंबर ऑफ़ पीपल कम करें या स्किल्ड को कम करें, अनस्किल्ड को कम करें, या उनकी कंपनसेशन को रिड्यूस कर दें, या इस वाले लोगों को इधर डिप्लॉय कर दें। So you make a complete workforce plan, you don't only do the staffing. आप नंबर ऑफ पीपल नहीं देख रहे होते। And how would you do that? क्या आप अपने कमरे में ऑफिस के एचआर में बैठ के ये काम कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा? आपको बिजनेस के साथ खड़े होकर के बिजनेस को समझना पड़ेगा पहले। When you understand the business, not as कि भाई वो आप मुझे बता दें बिजनेस में क्या होता है, ऐसे नहीं। आपको इन आउट पता हो बिजनेस का हो क्या रहा है, बिजनेस किस तरफ जा रहा है, इसका फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी है, बिजनेस प्लानिंग कैसे हो रही है, and you are part of business planning. आपको पता हो प्रोडक्शन के इश्यूज क्या हैं, प्रॉफिटेबिलिटी की क्या इश्यूज चल रहे हैं, where do we produce money, how we produce money, how we spend it. Then you sit with the business and make a plan for them. ठीक है, so what you bring on board, the making of the process of workforce planning. What business bring on board, the issue of the strategy that they want to achieve. When they go hand in hand, that comes strategic workforce planning. And that's where staffing converts into strategic HR function of strategic workforce planning. समझ आता है? कोई एग्जाम्पल? एक एग्जाम्पल उन्होंने दी थी। दूसरी एग्जाम्पल, मैंने नया प्लांट लगाना, शाकाम इंडस्ट्री नया प्लांट लगा रही है, ठीक। नया प्लांट कहाँ लग रहा है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए एज एन एचआर।
ओकाड़ा में लग रहा है। ओकाड़ा भी है ना, ओकाड़ा के पास ही है ना, शाकाम इधर ही है, थोड़ा सा आगे जाओ तो ओकाड़ा आ जाता है। <laughs> अच्छा, ओकाड़ा में लगा रहे हैं, तो किस चीज़ का प्लांट है? स्टिचिंग का प्लांट है, ठीक। तो आपको सबसे पहले ये सोचना है कि मैंने बिज़नेस के साथ बैठ कर के कि कितनी लाइंस लगेंगी स्टिचिंग की, हमें मेन ज़्यादा चाहिए, हमें फ़ीमेल चाहिए, हमें कम्बिनेशन चाहिए, किस टाइप का बिज़नेस है। कुछ टाइप्स के बिज़नेस ऐसे हैं कि वो कहते हैं कि यार इधर फीमेल वर्कफोर्स हमें चाहिए, तो आप कहेंगे जी ओकाड़ा के अंदर ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्टिचिंग यूनिट के ऊपर ट्रेनिंग देती है, तो I will align with them to keep providing me. तो इस जगह के ऊपर आपको प्लांट लगाने में बड़ा फ़ायदा है। समझ पड़ती है इस चीज़ की? That is called strategic workforce planning plus hiring plan. ठीक, अब हमने ओकाड़ा में प्लांट तो लगा दिया, तो अब एचआर Strategic रिक्रूटमेंट कैसे करेगा? वहाँ पर जा कर के कोई एमटीओ प्रोग्राम शुरू कर देंगे, कोई स्टिचिंग टेलरिंग मास्टरिंग का प्रोग्राम शुरू कर देंगे। पॉलिसीज़ में क्या काम करेंगे? Pick and drop service design करेंगे so that workforce can come. Culture ऐसा बनाएंगे कि अगर सारी फीमेल हमने रखनी है तो they feel safe about it, they will have a day care so that they can bring it, and then you create all the culture and retention based on this business requirement. Make sense? अब आपने रिक्रूटमेंट भी की, आपने स्टाफिंग भी, आपने कल्चर भी डेवलप किया, बट किस चीज़ के लिए किया सारा कुछ? To ensure that the business continuity happen. आपने अपनी स्ट्रैटेजी के साथ उसको लिंक कर दिया। सो, थोड़ा सा मैं अब इसके आगे चली जाती हूँ। हमने रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन पे भी बात की। अगर ग्रोथ हो रही है आपके केस के अंदर, फॉर एग्जांपल हम डॉट नेट के सारे हायर कर रहे थे, अब आपने कहा कि जी नया प्रोजेक्ट आने वाला है, अगर Strategic HR की वैल्यू होगी तो they will involve कि हम न्यू टेक्नोलॉजी के अंदर ग्रो करने लगे हैं, you develop the talent pipeline. और आपने ये लफ्ज़ सुना होगा काफ़ी दफ़ा, पूल जमा करो। सो पूल जमा करने से कुछ नहीं होता जब तक टैलेंट पाइपलाइन नहीं आएगी। तो अगर वो आपको पहले से इन्वॉल्व कर लें at the time of when they are starting the bidding of those projects, when they are thinking of going into that technology, your lead time of hiring will reduce. हाँ हाँ
इंडिया में कोई प्लान नहीं करते, बल्क की सूरत में लोगों को उठा लेते हैं और कुछ अरसे बाद उनको फ़ारिग कर देते हैं।
हाँ, है फारिग क्यों कर देते हैं?
ये बहुत अलमिया है। वो बल्क की सूरत में उठाए होते हैं जी, उसको भी ले लो, उसको भी ले लो। ए, जहाँ एक बंदे ने स्मार्ट वर्क करना होता है वहाँ पे दस बंदे रखे होते हैं, तो बाद में उन सबको वो फ़ारिग कर देते हैं।
हाँ, ये ये काम क्यों होता है, सवाल ये, that's the whole point.
प्लान कोई नहीं है ना उनकी, स्ट्रेटजी एचआर नहीं है वो वो एक बंदा बैठा लेते हैं ट्रेडिशनल।
तो अगर बिजनेस में की ही स्ट्रैटेजी नहीं है तो Strategic HR हो भी नहीं सकता, ठीक है ना।
वो ट्रेडिशनल बैठा लेते हैं एक बंदा कि वो जी हायर भी करेगा और सब कुछ करेगा और वो देखेगा।
वो तो पोस्ट मास्टर है ना फिर, वो तो बस नौकरियों के फॉर्म भर के भेज रहा है।
हाँ बस। हम्म, ये होता है वो।
वो तो वो तो देखिए उस उस सूरत में आप Strategic HR इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। I will not give you any मीठी गोली अबाउट it. देखिए Strategic HR का पहला उसूल है and that is corporate strategy.
अगर कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी ही नहीं है तो आप कितना कोई Strategic HR कर लेंगे? Yes, you can drive, you can go as an HR to the trusted CEO और टू द लाइन मैनेजर से कि भाई हम क्या कर रहे हैं, let's plan something, drive that. देखिए चेंज कभी कभी नीचे से भी शुरू हो जाता है।
इसीलिए तो वो नाकामी होती है ना हमारे मीडिया में जितने भी हाउसेस बनते हैं कुछ अरसे बाद वो फारग हो जाते हैं।
हाँ, लेकिन कुछ ऐसे अभी मीडिया हाउसेज हैं जो कि बनते हैं वो ग्रो करते हैं।
हाँ वो वो बैठे हुए वो ग्रो करते हैं।
तो व्हाट जो नीचे लोग बैठे हुए हैं वो क्या कर सकते हैं कि वो who is who of the media house, उधर जाकर उनको थोड़ी सी मत दे सकते हैं, यही मैं कह सकती हूँ। अगर उनका शौक़ होगा मत लेने का तो वो ले लेंगे और आप थोड़े से बेहतर हालात में हो जाएंगे। Otherwise you can't drive the whole organisation strategy unless जिसका वो है असल में उसको फिक्र हो उस चीज़ की। हाँ, आप इनिशिएट चेंज ज़रूर कर सकते हैं, you can go and talk to the CEO again and again and again and again. आप मालिक से बार बार जाके बात कर सकते हैं कि देखें, लेकिन वो बात करने का तरीक़ा होगा। बिल्कुल आप कर सकते हैं, बिल्कुल आप मालिक को जाके बता सकते हैं, आप बैठ करके निकालें कॉस्ट अपनी, कितनी कॉस्ट आ रही है इस सारी एक्टिविटी के अंदर, जाके उनको बताएं कि देखें आपकी कॉस्ट इतनी लग रही है, नाम आपका ख़राब हो रहा है, मीडिया हाउसेज इतने ऐसे हैं जो कि इस वजह से बंद हो जाते हैं, तो अगर हम ये करेंगे तो हमें ये बेनिफिट पैसों में होगा, ये बेनिफिट हमें नाम में होगा, इतना हमारा लॉन्ग टर्म बिजनेस आ जाएगा, तो मेरा यह ख्याल है कि आपको ये करना चाहिए। तो you need to create a business case for it. अगर वो रेडी हो जाते हैं उस बिजनेस केस पे तो फिर आपकी कामयाबी ज़रूरी है।